So previous video में हमने देखा था कि दो एंटिटी के बीच में हम relationship किस तरह से डिफाइन करते हैं और एक example लिया था एम्प्लॉय एंड department वाला। अब इस वीडियो में वही स्ट्रक्चर को मैं एक्सप्लेन करूंगा, बट ये डायग्राम को अभी ER में किस तरह से इंप्लीमेंट करना है, यानी कि ER डायग्राम में इसको किस तरह से इंप्लीमेंट करेंगे। So you must be familiar with ER symbols. तो यहाँ पे अगर एंटिटी की बात करें तो ER डायग्राम में एंटिटी को हम ब्लॉक से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास टोटल दो एंटिटी है। So I will write according to this. Okay, first entity है एम्प्लॉय, तो यहाँ पे इसको मैं नाम दूंगा employee and second is department. Now employee और department दो एंटिटी है और यहाँ पे जो रिलेशन है वर्क्स फॉर, उसको हम डायमंड शेप से रिप्रेजेंट करेंगे। सो, यहाँ पे डायमंड से दोनों को बाद में कनेक्ट कर दिया है और इसको मैं नाम दूंगा वर्क्स फॉर। ओके, अब यहाँ पे हमें मेन Cardinalities को इंप्लीमेंट करना है और पार्टिसिपेशन को। तो ये हमारी Cardinalities है और ये है पार्टिसिपेशन। एम्प्लॉय की मैक्सिमम Cardinality है वन और department की है मैनी, और पार्टिसिपेशन एम्प्लॉय का मिनिमम वन है और department का जीरो, बिकॉज department में ऐसा हो सकता है कि कोई भी एम्प्लॉय नहीं होगा, तो यहाँ पे उसका मिनिमम पार्टिसिपेशन जीरो आएगा। सो, अगर हम एम्प्लॉय की बात करें तो यहाँ पे अगर Cardinality वन है और department की एन है, यानी मैनी। अब ये जो है उसको लॉजिकली अगर समझना हो, ये हम किस तरह से इसको बोलते हैं कि एक department में बहुत सारे एम्प्लॉय होते हैं, ये लॉजिकल बात है। लेकिन ये अगर ये अगर डायग्राम वाइज अगर हम देख रहे हैं तो ये हमें इस तरह से नहीं दिख रहा है। तो अगर हमारी लाइक हमारी कन्वीनियंसी के लिए हम इसको इस तरह से नहीं लिखेंगे, हमें सिर्फ रिवर्स करना है, यानी कि यहाँ पे वन और यहाँ पे मैनी है तो इसको रिवर्स करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे many and one, and now we will erase simply. अब अगर इसको देखते हैं तो यहाँ पे simply one department and many employees, यानी कि One-to-many की relationship होती है। तो यहाँ पे आपको इस तरह से करना है जिसमें भी ऐसा आएगा। ओके, थिंक प्रैक्टिकली तो आपको पता चल जाएगा किस तरह से होता है। नाउ यहाँ पे Cardinality को इंप्लीमेंट कर दिया। अब पार्टिसिपेशन की बात करते हैं तो पार्टिसिपेशन यहाँ पे एम्प्लॉय जो है वो सारे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, that means every employee is to be exactly in one department और उसको कंपलसरी department में रहना है। तो यहाँ पे सारे एम्प्लॉयज पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो हम एम्प्लॉय एंटिटी को कह सकते हैं they are in the total participation with the relationship. तो टोटल पार्टिसिपेशन के लिए हम यहाँ पे सिंपल डबल लाइन कर देंगे। ओके, एंड अगर department की बात करते हैं तो department टोटल पार्टिसिपेशन नहीं कर रहा है, वो पार्शियल पार्टिसिपेशन में, तो यहाँ पे कोई डबल लाइन नहीं आएगी, इसको हम सिंगल लाइन से ही रिप्रेजेंट करेंगे। सो, ये था Cardinality और पार्टिसिपेशन का इंप्लीमेंटेशन ER डायग्राम में, और यहाँ पे हम इसको बोलेंगे One-to-many relationship. Okay, इसमें बहुत सारी आएगी, One-to-one, many to one, many to many. आगे की वीडियोस में हम यही डिस्कस करेंगे। एंड इसको हम Mapping Cardinalities भी बोलते हैं। So note it down, it is also known as mapping cardinalities. So thank you so much for watching my video. I hope आपको ये कंसेप्ट समझ में आ गया। अगर किसी भी तरह के डाउट्स है तो कमेंट कीजिए and don't forget to subscribe to my channel. Thank you.